फर्स्ट इंडियन मिस्स यूनिवर्स 90's के जमाने में भी अपने टर्म्स पर फिल्म्स और रोल साइन करने वाली अक्टरिस अडॉप्शिन को लीगल स्टेटेस दिलवाने में एक मेजर रोल प्ले करने वाली अक्टरिस शुश्मिता सेन उन्हें लोग कह रहे हैं कि वो गोल्डिगर है और उन सभी ट्रोलर्स के लिए शुश्मिता सेन का ये जवाब यानि कि मैं सोने से भी जादा कींती हीरो को पसंद करती हूँ और वो मैं खुद के लिए खरीच सकती हूँ No one except Sushmita Sane can put this more elegantly Lalit Modi के अपने और Sushmita Sane का relationship disclose करने के बाद से Social media पर ऐसे trolls की जैसे बाढ़ ही आ गई हो And this is not the first time जब Sushmita Sane को इस तरह की चीजों का सामना करना पड़ रहा है Hello and welcome to Uncut, मैं हूँ आपके साथ साक्षी चौहान Sushmita has lived her life on her own terms फिर चाहे उनके relationships को लेकर बाते हो या फिर her adopting two daughters वो भी बिना शादी के Sushmita has never cared about the accepted standards of society उन्होंने वही किया जो उन्हें ठीक लगा या वो करना चाहती थी आज हम बात करेंगे Sushmita Sane की life से related उन बातों के बारे में जिने शायद बहुत ही कम लोग जाते होंगे Miss Universe 1994 बहुत ही कम लोगों को पता होगा कि Miss India Competition 1994 में because of Aishwarya Rai काफी contestants ने अपना नाम वापस ले लिया था competition से because they were afraid of Aishwarya's beauty and ऐसा ही कुछ Sushmita Sane ने भी सोचा but her mother asked her to participate and not to lose hope and rest is history और वो first Indian थी जिसने Miss Universe का title जीता adopting two girls who could have thought कि एक 24 साल की लड़की जो अपने करियर के पीक पर चल रही हो will adopt her daughter without being married और उनके इस adoption के decision को लेकर उस time भी खूब बाते बनी सवाल उठे और कई ने तो ट्रोल भी किया but like always she was firm on her decision और उसके 10 साल बाद ही she adopted her second daughter and giving them both a very happy life शुष्मिता ने एक example set किया बहुत सी ओरतों के लिए and she was not dependent on anyone for this और उन्होंने अपने एक interview में कहा भी था that while many considered it to be an act of charity for her it was self-conservation her relationships सुष्मिता सेन के relationships को लेकर हमेशा बहुत बाते हुई rumors भी रहे but she always choose her heart above everything सुष्मिता सेन has always been open about it her last relationship was with a model Roman Shawl जो की उनसे 15 साल छोटे रे and now she is dating Lalit Modi जो उनसे एज में 10 साल बड़े है but to put out the fact she was never dependent on anybody for her happiness and lifestyle नहीं सुष्मिता ने कभी एज को अपना बार बनाया और नहीं स्टेटस को she always had her head high fighting a battle with Edison disease in 2014 सुष्मिता वस डिएगनोस्ट विद अधिज कॉल्ड एडिसीज और इसी के चलते she has to suffer a lot in terms of her health, mood and body और यही वो टाइम था when she started meditation and नंचा कू work out to heal from this disease तो यह कुछ ऐसी बाते थी सुष्मिता सेन के बारे में जो बहुत ही कम लोग जानते होंगे वैसे खाली टाइम और उपर से free का internet मिल जाए तो लोग सोचते हैं किसी को कुछ भी लिखने का license मिल जाता है उन्हें और इसलिए जिन लोगों का कोई लेना देना भी नहीं होता वो भी बोलने लग जाते हैं पर शुष्मिता सेन का ये जवाब सुनकर शायद काफी लोगों को आपना जवाब मिली गया होगा आप तक क्या कहना इन सभी ट्रोल्स पर आप हमें कॉमें सेक्शन में बता सकते हैं and also like and share this video and subscribe to Uncut मैं हूँ आपके साथ साखी जोहान और आप देख रहे हैं Uncut